लो केट्स कैसे हैं आप सब आशा करते हैं आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे मैं राखी सिंग आप सभी का हिंदी ओनलाइन क्लास में स्वागत करती हूँ बच्चों शुरू करते हैं अपना क्लास जी के क्वाइशन एंसर से आप सब्सक्राइब बच्चों अब हम लोग जानेंगे इस वीग के एटिकेट्स के बारे में So our first etiquette is cover your mouth when you sneeze and cough Means खासते वा छीकते समय हम सभी को अपना मूँ अच्छे से कवर कर लेना चाहिए Our second etiquette is throw garbage in the dust wind Means हम सभी को कूडा हमेशा कूडे दान में ही फेकना चाहिए बच्चों आशा करते हैं आप सभी लोग इनका पालन करेंगे अब मेरे साथ sight words पढ़िए And, read after me, and, read after me, and Who, read after me, who, read after me, who, read after me, who, do, read after me, do, read after me, do बच्चों अब बढ़ते हैं अपनी क्लास की और आज मैं आपको पढ़ाऊंगी ओ की मात्रा वाले शब्द और वाक्य बच्चों यह देखिए यह है ओ क्या है ओ और यह है ओ की मात्रा बच्चों ओ की मात्रा स्टेंडिंग लाइन में एक मात्रा लगती है और इसको बोलते हैं ओ क्या बोलते हैं ओ मेरे साथ बोलिए ओ आओ पढ़ें मुहन सोहन का मित्र है सोहन को समूसा खाना पसंद है कोयल बोल रही है मूर नाच रहा है रोली रसोई से कटोरी ला गोपी गोभी की तरकारी चक जो कर टोपी लगा बच्चों इसी प्रकार आप सभी को भी ओ की मात्रा वाले वाक्यों की रीडिंग करनी है अब नोट कीजिए मैथ का होमबुक राइट नमबर नेम्स फ्रॉम नाइटी वान तू हंड्रेट बच्चों यह होमबुक आप सभी को मैथ की नोट बुक पर करना है बच्चों अब बढ़ते हैं अपने राइटिंग पार्ट की और राइटिंग पार्ट में आज हम लोग लिखेंगे शृतलेक शृतलेक लिखने के लिए आप सबी लोग हिंदी की कॉपी पेंसिल और इरिजन निकाल लीजिए नोट कीजिए शृतलेक डेट एंड क्लास वर्क लिखिए बेला, लिखिए बेला, बेला, डन, very good अब लिखिए अनेक, अनेक, लिखिए अनेक, अनेक लिखिए सवेरा, सवेरा, लिखिए सवेरा, सवेरा अब लिखिए ताले लिखिए ताले अब लिखिए ले खक ले खक लिखिए ले खक ले खक अब लिखिए ते वर लिखिए ते वर बच्चों होप आप सभी लोगों ने शृतलेक के शब्दों को सुनकर लिख लिया होगा शुरतलेक लिखने के बाद आप answer seat से अपने शब्दों का मिलान कर लिजिएगा बच्चों अब नूट कीजिए आज का homework आज का आपका homework है दिये गए बाक्यों में ओक की मात्रा वाले शब्दों पर गोला बनाईए बच्चों आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है आशा करते हैं आप सभी लोग दिये गए homework और classwork को good handwriting में पूरा करेंगे Dear kids, thank you, thank you for watching the class, keep learning, bye-bye kids